सुशान सिंग राजपूत की पहली डिट अनवर्सरी पे देश भर में फैंस उन्हें याद तो कर रहे हैं और दूसरी तरफ फिल्म और टीवी इंडस्ट्री में भी उनके करीबी और दोस्त इमोशनल हैं। कोई उन्हें श्रधान जली दे रहा है और उनकी याद में पोस्ट लिख रहा है। इसी बीच उनकी पवित्र रिष्टा की को स्टार और सुशान्त की पहली गुर्फरिन रही अंकिता लोकंडे की इंस्टा स्टॉरी भी काफी चर्चा में है। अंकिता ने एक विडियो क्लिप लगाई है, इसमें वो हवन करती दिखाई दे रही है। अंकिता ने सुशान्त सिंग राजबूत को याद करते वो लिखा कि सुशान्त हमारे पीच नहीं रहे। इस सदमे से उनके फैंस आज तक नहीं उबर बाये हैं। बीते साल आज जी के दिन वो अपने अपार्कमेंट में मृत पाई गए थे। सोशल मीडिया पे सुशान्त का नाम आज एक बार फिर ट्रेंड कर रहा है और उनके चाहने वाले एमोशनल होकर उन्हें याद कर रहे हैं। अंकिता लोखंडे ने भी अपनी इंस्टा स्टॉरी पे एक पोस्ट किया है इसमें वो हवन करती दिखाई दी रहे हैं। आपको बता दे कि अंकिता लोखंडे और सुशान्त सिंग राजपूर करीब 6 साल रिलेशन्चिप में थे। दोनों पवित्र रिष्टा सीडल के दोरान मिले थे और अंकिता और सुशान्त की शादी की खबरे भी सुर्खियों में थी। तब ही दोनों अलग हो गए। लेकिन सुशान्त की मौत के बाद से अंकिता काफी दिनों तक सबने में रही थी। और वो अक्सर सुषांत की फामिली के साथ उन्हें नियाए दिलाने के लिए लड़ती रही बिलहाल अंकिता विकी जैन के साथ रिलेशन्चिप में है दोनों जल्ड शादी कर सकते हैं एंटर्टेन्मेंट इंडास्ट्री से जड़े लोगों ने भी सुषांत को अपने अपने तरीके दिश्रता अंजली थी अली घाती हैं सुषांत तो चले गए लेकिन अपनी यादों के जरीए वो हमेशा लोगों के दिलों में बसे रहेंगे गोणी ने अपनी प्रोफाइल पिक्चर में सुषांत का फोटर लगाया वहीं गुर्मी चौदरी ने सुषांत की केदार नातफाली पिक्चर लगाकर उन्हें याद किया सुषांत सिंग राजपूर्थ की बेहन श्वेता सिंग कीर्थी अपने सोशल मीडिया पे पहले ही अनाउस कर चुकी है कि वो एक महीने पहाड़ों पर अकेली रहेंगी वो जून का महीना अकेले बिताना चाहिए